Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, क्योंकि अब एग्ज़ाम के कुछ ही दिन बचे हुए हैं, मुश्किल से आठ से नौ दिन बचे हुए हैं, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। और जो मैं ये पेपर आप लोगों को सॉल्व कराती हूँ ये आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप इनको ज़रूर से ज़रूर देखिए और इनको पढ़िए। अगर एक बार में कोई चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं तो आप एक बार से और वीडियो को देख लें और हो सके तो नोट करते हुए चलिए, क्योंकि जो चीज़ें मैं बताती जाती हूँ कुछ चीज़ें तो इसमें होती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें मैं ओरल बताती हूँ, तो वो चीज़ें भी नोट करते हुए चला कीजिए, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो चलते हैं आज आ, क्या है आज का टॉपिक। तो आज का जो टॉपिक है उसको सबसे पहले देख लेते हैं। नौ दिसंबर 2018 को जो पेपर हुआ था ctet का, यानी केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का, तो वो सॉल्व करूंगी। पेपर सेकंड यानी कि कक्षा छः से आठ तक का है। जिन्होंने सोशल साइंस ले रखा है यानी कि सामाजिक अध्ययन ले रखा है उनके लिए ये पेपर है, ठीक है ना। तो आप लोगों से आशा करती हूँ कि आप लोग इसको पूरा देखेंगे, क्योंकि देखिए जब आप स्किप करके देखते हैं तो चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, और चीज़ें तभी समझ में आती हैं जब आप बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब पहले कर लें और उसके बाद बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। और हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कर दें। और फ्रेंड्स, आप लोग अच्छे से जानते हैं कि ctet में जो क्वेश्चंस होते हैं वो रिपीट होते हैं। हालांकि सोशल साइंस का जो कितनी जो टॉपिक हैं उन्हीं टॉपिक से आएगा, यानी कि एनसीईआरटी से ही आता है, लेकिन क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं और कुछ क्वेश्चंस नए, वो आपको लगता है कि नए क्वेश्चंस होते हैं मगर वो नए नहीं होते हैं, वो एनसीईआरटी के ही आते हैं, एनसीईआरटी से बाहर का कुछ भी नहीं आता है। हालांकि मैं तो आप लोगों को पेपर सॉल्व ही करा रही हूँ, और अगर आप एनसीईआरटी पढ़ें तो और भी अच्छी बात है। तो चलते हैं, देखते हैं आज की सीरीज़ का जो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है उसको सबसे पहले देख लेते हैं। हालांकि अब एनसीईआरटी पढ़ने का टाइम नहीं रहा है, तो मैं जो पेपर आप लोगों को सॉल्व करा रही हूँ वो आप अच्छे से सॉल्व करते जाएं और जो चीज़ मैं बताती हूँ उसको नोट डाउन करते जाएं, तो आप लोगों का पेपर अच्छा हो जाएगा, उम्मीद यही करती हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा करने की उम्मीद करती हूँ। और अभी एक वीडियो आएगी जिसमें आपके कई बार रिपीटेड क्वेश्चंस जो ctet में आते ही आते हैं या बार बार वो पूछे जाते हैं, इस तरह तरह से भी वीडियो मैं लेकर आऊँगी आप लोगों के लिए। तो देखते हैं, सबसे पहला है निर्देश। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सही सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें देख लेते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है, स्थल का देखिए, स्थल का संकरा भाग जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है उसे क्या कहते हैं? तो स्थल संधि, द्वीप, खाड़ी या जल संधि कहते हैं। तो स्थल का वह संकरा भाग जो दो बड़े स्थलीय भागों से एक दूसरे को जोड़ता है तो उसे जल संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? तो उसे जल संधि कहते हैं। जब स्थल की एक संकरी पट्टी को दो विशाल भूखंडों को आपस में जोड़ती है तो वो स्थल संधि कहलाती है। जैसे पनामा जल संधि उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप को जोड़ती है। जल का एक संकरा भाग जो दो जलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है जल संधि कहलाता है। अब चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप आकार में सबसे छोटा है? तो ये आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि देखिए आपका दक्षिणी अमेरिका है या उत्तरी अमेरिका है या यूरोप है या ऑस्ट्रेलिया है, तो आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाता है, क्योंकि महाद्वीप आकार में जो सबसे छोटा है वो आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाता है, इसलिए आपका फोर ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद है उच्च प्राथमिकता स्तर पर सामाजिक विज्ञान में शामिल है, तो इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र, या इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान या अर्थशास्त्र, या इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और समाजशास्त्र, या इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और मनोविज्ञान। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है तो वो आपका हो जाता है इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र, यानी कि आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, आगमनात्मक अधिगम निम्नलिखित में से किस विधा का विरोधाभासी है? तो संरचनात्मक प्रशिक्षण, अनुकरण, निपुणात्मक अधिगम या व्याख्यात्मक शिक्षण। तो इसमें आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका व्याख्यात्मक शिक्षण हो जाता है। इस पे थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। व्याख्यात्मक शिक्षण आगमनात्मक अधिगम का विरोधाभासी माना जाता है। क्या माना जाता है? तो विरोधाभासी माना जाता है। और आगमनात्मक अधिगम विधि के अंतर्गत विशेष तथ्यों और घटनाओं के निरीक्षण और विश्लेषण के द्वारा सामान्य नियमों और सिद्धांतों का निर्माण किया जाता है। तो इसलिए आपका जो फोर ऑप्शन है वो आपका राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, दिए गए ए और बी को पढ़िए, यानी कि जो कथन है ए और बी उनको पढ़िए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो आपका ए कथन है, आलोचनात्मक सोच धारणाओं के निर्माण तथा विचारों के अनुप्रयोग और विस्तार को बढ़ावा देती है।
और आपका जो बी कथन है, यह दूसरों के तर्कों और विश्वासों को समझने और मूल्यांकन करने में मदद नहीं करती है। तो इसको समझते हैं। देखिए आपका है आलोचनात्मक सोच या विचार के धारणाओं यानी इससे धारणाओं के निर्माण तथा विचारों के अनुप्रयोग विस्तार को बढ़ावा मिलता है। इससे दूसरों के तर्कों, तथ्यों, विचारों व विश्वासों को समझने में सहायता मिलती है। तो इसलिए ये आपका राइट हो जाता है। और वह यह दूसरों के तर्कों, तो तर्कों, तथ्यों, विचारों व विश्वासों को समझने में सहायता मिलती है। और यहाँ पे कह रहे हैं कि मदद नहीं करती है, तो इस अकॉर्डिंग आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट सही हो जाएगा, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा और बी आपका गलत हो जाएगा। तो ए सही और बी गलत, तो आपका कौन सा ऑप्शन हो जाता है, तो देखते हैं आपका फोर हो जाता है, क्योंकि ए सत्य है और बी असत्य है, तो आपका ये ऑप्शन हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है अनुभवजन्य साक्ष्य क्या है। तो अनुभवजन्य साक्ष्य क्या है इसके बारे में देखते हैं। अनुसंधान के लिए एक संख्यात्मक दृष्टिकोण, मैट्रिक इकाइयों में पाए गए यानी मापे गए आंकड़े या आंकड़ों के संग्रह में विश्वसनीय तरीके तरीकों का उपयोग कर एकत्रित आंकड़े, इंद्रियों के माध्यम से वास्तविक दुनिया में एकत्रित आंकड़े। तो ये आप पहले हम लोग समझ लेते हैं अनुभवजन्य साक्ष्य क्या है। तो इंद्रियों के माध्यम से वास्तविक दुनिया में एकत्रित आंकड़े अनुभवजन्य साक्ष्य के उदाहरण है। क्या कि इंद्रियों, देखिए इंद्रियों, इंद्रियों के माध्यम से क्या, तो इंद्रियों के माध्यम से वास्तविक, माध्यम से वास्तविक, वास्तविक दुनिया में एकत्रित आंकड़े अनुभवजन्य साक्ष्य के उदाहरण हैं। और अनुभवजन्य साक्ष्य इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त जानकारी है। और अनुभवजन्य साक्ष्य रिकॉर्ड किए गए डेटा के रूप में अवलोकन या प्रयोग के लिए जानकारी प्राप्त की जा सकती है। और वर्णन, अवलोकन, व्याख्या, प्रतिक्रिया, आलेख, लेख, प्रसिद्ध पत्रिका हो जाती हैं, पुस्तक, इन सभी का अनुभवजन्य साक्ष्य के प्रमुख स्रोत हो जाते हैं, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है इंद्रियों के माध्यम से वास्तविक दुनिया में एकत्रित आंकड़े। तो आपका फोर ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है भौतिक विशेषता की मॉडल प्रतिकृतियां डैश शिक्षण के लिए सबसे अधिक उपयुक्त हैं। अर्थशास्त्र, भूगोल, राजनीति विज्ञान और इतिहास।
तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है, देखिए यहाँ पे क्या है, भौतिक विशेषताओं की बात हो रही है। भौतिक विशेषताओं के मॉडल प्रतिकृतियां तो भूगोल शिक्षा के लिए सबसे उपयुक्त है, तो भूगोल। अब इसको समझ लेते हैं कि भौतिक विशेषताओं के मॉडल या प्रतिकृतियां भूगोल शिक्षण के लिए सबसे अधिक उपयुक्त मानी जाती हैं। 1960 के दशक में भूगोल अध्ययन के क्षेत्र में बहुत सारी प्रासंगिक यानी बहुत सारे प्रासंगिक परिवर्तन हुए और मात्रात्मक क्रांति ने भूगोल के अध्ययन क्षेत्र को अधिक व्यापक, व्यापक मतलब क्या होता है, बड़ा, विस्तृत, फैला हुआ, तो व्यापक बना दिया, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका जो सेकंड ऑप्शन हो जाता है वो आपका राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है, स्थानीय समाचार पत्र से मौसम की जानकारी का संग्रह किस प्रकार का स्रोत है? प्राथमिक है, द्वितीय है, तृतीय है, प्राथमिक और तृतीय दोनों हैं। तो आपका ये इसमें जो राइट आंसर हो जाता है, यानी कि स्थानीय समाचार पत्र से मौसम की जानकारी का संग्रह किस प्रकार का स्रोत है, तो प्राथमिक स्रोत है। अब इसको समझते हैं, स्थानीय समाचार पत्र से मौसम की जानकारी का संग्रहण प्राथमिक स्रोत का परिणाम माना जाता है। प्राथमिक स्रोत मुख्यतः स्थानीय स्तर यानी स्थानीय स्तर पर विद्यमान साधनों पर आधारित होते हैं, जैसे स्थानीय स्तर पर ही प्राप्त किया जाता है। मौसम का प्रतिरूप स्थानीय ही होता है, जिसके अं-, जिसके अंतर्गत किसी क्षेत्र के वातावरण की स्थिति ज्ञात की जा सकती है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो स्थानीय समाचार पत्र से मौसम की जानकारी का संग्रह किस प्रकार का स्रोत है, तो प्राथमिक स्रोत है। उसके बाद क्वेश्चन है, सीखने की अक्षमता वाले शिक्षार्थी किस प्रकार की कक्षा में अन्य छात्रों के साथ सीखते हैं? तो विशेष, समा, यानी समावेशी, आधुनिक, अनन्य। तो यहाँ पे क्या बात हो रही है, सीखने की अक्षमता वाले शिक्षार्थी, अक्षमता, यहाँ पे जो अक्षमता वाले शिक्षार्थी हैं उनकी बात हो रही है, किस प्रकार की कक्षा में अन्य छात्रों के साथ सीखते हैं। तो इसमें आपका जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सेकंड, यानी कि समावेशी। अब समावेशी की बात की जाए कि समावेशी कहते किसको हैं, तो समावेशी यानी कि एक ही छत के नीचे बिना भेदभाव किए समान शिक्षा देना, यानी कि बिना जाति का भेदभाव किए, बिना लिंग का भेदभाव किए कि बच्चा जो है वो लड़का है या लड़की है, या वो किस जाति का है या, या किस धर्म का है, या बच्चा अमीर है या गरीब है, सभी को हटाकर एक ही छत के नीचे एक ही जैसी शिक्षा देना क्या कहलाता है, तो समावेशी शिक्षा कहलाता है। तो यहाँ पे क्या है, सीखने की अक्षमता वाले शिक्षार्थी किस प्रकार की शिक्षा में अन्य छात्रों के साथ सीखते हैं, तो समावेशी शिक्षा में। जब इस यानी ऐसे क्लास में बच्चों को शिक्षा दी जाती है तो बच्चे सीखते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सीखते ही हैं, ठीक है ना। उसके बाद क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिद्धांत किसने दिया है? सभी बच्चे विकास के समान अनुक्रम से गुजरते हैं, लेकिन सभी दरों से, इसलिए शिक्षक को पूरी तरह से कक्षा के लिए नहीं बल्कि व्यक्तिगत बच्चों और छोटे समूहों के लिए गतिविधियों की योजना बनानी चाहिए। तो इसमें आपका है D Purcell, J H Bell, J Jean या जीन पियाजे या सी एल ऑगडेन। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है जे पियाजे, यानी कि जीन पियाजे महोदय जी हो जाते हैं। उसके बाद देखिए इनका एक और चीज़ है, जैसे इन्होंने क्या बताया है कि पहले क्या आता है, तो पहले विचार आता है कि भाषा आती है। तो इनमें और देखिए आपका नॉम चॉम्स्की, नॉम चॉम्स्की की बात की जाए, ये हालांकि हम लोग पढ़ चुके हैं, फिर से थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं क्योंकि जितना पढ़ेंगे उतना ही अच्छा है, जितनी बार रिवीजन करेंगे उतना ही अच्छा है। तो जो जीन पियाजे महोदय जी हैं उन्होंने क्या मतलब थे, तो उन्होंने क्या बताया था कि पहले विचार आता है, क्या आता है, पहले विचार आता है और उसके बाद भाषा आती है। उसके बाद क्या आती है, भाषा आती है। ये किसने बताया, तो ये जीन पियाजे महोदय ने बताया। और अगर आप बात की जाए नॉम चॉम्स्की की, तो नॉम चॉम्स्की जी ने क्या बताया कि पहले भाषा आती है, क्या आती है, पहले भाषा आती है, उसके बाद विचार आता है। तो इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि इस तरह से आप लोगों के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनमें थोड़ी सी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। आप इनमें इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि विचार पहले की भाषा एक किसका है, तो देखिए विचार किसका है तो पियाजे जी का है, और भाषा किसकी है तो वाइगोत्स्की की, नॉम चॉम्स्की की, सॉरी नॉम चॉम्स्की जी, जी की है, क्योंकि उन्होंने भाषा पे सबसे ज़्यादा ध्यान दिया था कि बच्चे सबसे पहले क्या सीखते हैं, तो सबसे पहले भाषा सीखते हैं, और भाषा क्या होती है तो जन्मजात होती है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, कक्षा में सहकारी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक शिक्षक को चाहिए उन्हें व्यक्तिगत परियोजनाएं दें, काम के लिए कक्षा को छोटे समूह में विभाजित करें, परियोजना को करने के लिए उन्हें विभिन्न स्रोत प्रदान करें, छात्रों को बहस और चर्चाओं में लगाएं। देखिए अब आप क्या सोचेंगे कि बच्चे बहस कर रहे हैं, मतलब अच्छी बात नहीं होती है, और बच्चे चर्चा कर रहे हैं, चर्चा करना तो बहुत अच्छी बात होती है, और बहस तो वही बच्चे करेंगे जिनको कुछ नॉलेज होगी, जिनको कुछ मालूमात होगी। और ये चीज़ भी आप देखें कि जब बच्चे बहस करें तो उनको बिल्कुल भी ना रोके। अगर बच्चे क्वेश्चंस कर रहे हैं और करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि उनकी तर्क शक्ति है जो इनका वो यूज़ कर रहे हैं, तर्क शक्ति का यूज़ कर रहे हैं, वो यानी एक्टिविटी करके सीख रहे हैं, और जहाँ पे बच्चे एक्टिविटी करके सीखता है, चर्चाएं चर्चाओं से सीखता है, बहस करके सीखता है, तो इसका मतलब क्या है, बच्चा पॉजिटिव है। और बच्चा कुछ बोल ही नहीं रहा है, कोई चर्चा ही नहीं कर रहा, कोई बहस ही नहीं कर रहा, क्योंकि क्योंकि जब उसको कुछ आ ही नहीं रहा है, वो कुछ सीख ही नहीं पा रहा है। तो आपका जो ये आंसर हो जाएगा, छात्रों को बहस और चर्चाओं में लगाएं। तो इस तरह से आपका फोर ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, एक आत्मनिर्देशित आत्म अनुशासित सोच जो एक उचित तरीके से गुणवत्ता के उत्तम स्तर पर तर्क करने का प्रयास होता है उसे कहते हैं। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि तर्क करने का प्रयास, तर्क करने का प्रयास, तो जटिल सोच, बुद्धिमान सोच, अमूर्त सोच या आलोचनात्मक सोच। यहाँ पे देख लेते हैं कि आपका जो आंसर हो जाता है, यानी ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है, वो आपका आलोचनात्मक सोच हो जाता है। कैसे हो जाता है? आलोचनात्मक सोच आत्मनिर्देशित आत्म अनुशासित सोच को उत्पन्न करती है। किसको उत्पन्न उत्पन्न करती है? तो आत्मनिर्देशित, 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 आत्म अनुशासित, आत्म अनुशासित, ठीक है ना, आत्म अनुशासित, आत्म अनुशासित सोच को उत्पन्न करती है जो एक उचित तरीके से गुणवत्ता के उच्चतम स्तर पर तर्क करने का प्रयास करती है और धारणाओं के निर्माण और विचार के अनुप्रयोगों को विस्तृत करने में आलोचनात्मक सोच प्रासंगिक भूमिका निभाती है। तो इस तरह से जो आपका आंसर हो जाता है वो आलोचनात्मक सोच हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, अजंता गुफा चित्रों में इस्तेमाल किए गए रंग निम्नलिखित में से किस सामग्री से प्राप्त किए गए? तो ग्रेफाइट, पौधे और खनिज, स्लेट, पशु अंगों के अवशेष। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है पौधों और खनिज। अजंता गुफाओं का निर्माण कब हुआ? तो द्वितीय शताब्दी में किया गया था। कब किया गया था? तो द्वितीय शताब्दी में किया गया था, द्वितीय शताब्दी में। ये क्या था? ये बौद्ध धर्म से संबंधित शिल्पकारी के उत्कृष्ट नमूने प्राप्त हुए हैं। गुफा की दीवारों और छतों पर व्याप्त यानी व्यापक चित्रण किया गया है। वे मुख्यतः स्लेट से प्राप्त रंगों से बनाए गए हैं।
यहाँ कुल 29 गुफाएं प्राप्त हुई हैं। इन गुफाओं में चैत्य, कक्ष या मठ भगवान बुद्ध और विहार को समर्पित है। बुद्ध एवं बोधिसत्वों की प्रतिमाओं के चित्रणों का कार्य जातक ग्रंथों से लिया गया। किससे लिया गया? तो जातक ग्रंथों से लिया गया है। और इसमें जो आंसर हो जाता है वो आपका देखिए पौधे और खनिज, यानी अजंता गुफा में जो चित्र मिले हैं उनके रंग निम्नलिखित में से किस सामग्री से प्राप्त किए गए हैं, तो आपका हो जाता है पौधे और खनिज। उसके बाद है सबसे पुरानी पांडुलिपियां डैश पर लिखी गई थी, तो पत्थरों पर, कागज पर, लकड़ी पर या ताड़ पत्रों पर। तो सबसे पहले जो लिखी गई थी तो वो ताड़ पत्रों पर लिखी गई थी, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका ताड़पत्र यानी फोर ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद है मानव इतिहास में निम्नलिखित में से कौन सी अवधि काल सबसे लंबी है, तो मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल, महापाषाण काल या पुरा पाषाण काल। अब अगर इसकी बात कर ली जाए तो मानव इतिहास में सबसे लंबी अवधि पुरा पाषाण काल की है। किसकी है? तो पुरा पाषाण काल की है। और इतिहास में पुरा पाषाण काल का समय कितना है? तो दस लाख, दस लाख से दस हजार। कितना है? दस लाख से दस हजार वर्ष माना जाता है। और मध्य पाषाण काल की अवधि, मध्य पाषाण काल की अवधि कितनी मानी जाती है? तो आपकी मानी जाती है दस हजार से दस हजार से सात हजार। कितना माना जाता है? दस हजार से सात हजार माना जाता है। और अगर बात की जाए नवपाषाण काल की, तो नवपाषाण काल की आपकी जो मानी जाती है अवधि वो सात हजार से सात हजार से यानी ईसा पूर्व से सात हजार ईसा पूर्व से के बाद से मानी जाती है। तो इस तरह से आपका जो हो जाता है वो पुरा पाषाण काल हो जाता है। यानी मानव इतिहास में निम्नलिखित में से कौन सी अवधि काल सबसे लंबी है? तो पूरा पुरा पाषाण काल की अवधि सबसे लंबी है। उसके बाद क्वेश्चन है दिए गए कथनों ए और बी को पढ़िए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो मेहरगढ़ यानी ए है आपका मेहरगढ़ पाकिस्तान के बोलन दर्रे के पास एक उपजाऊ मैदान में स्थित है। यहाँ खेती और पशुपालन के साक्ष्य पाए जाते हैं। आपका जो बी कथन है वो है यहाँ खेती और पशुपालन के साक्ष्य पाए जाते हैं। अब आप इसमें बताएं कौन सा सही है कौन सा गलत है, यानी ए असत्य और बी सत्य है, या ए और बी दोनों असत्य हैं, या ए और बी दोनों सत्य हैं, या ए सत्य है और बी असत्य है। तो देख लेते हैं। देखिए मेहरगढ़ पाकिस्तान के बलूचिस्तान, कहाँ? तो बलूचिस्तान प्रांत में बोलन दर्रे के बोलन दर्रे के पास पाकिस्तान अफगानिस्तान अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर के समीप स्थित छोटा सा कस्बा है।
ठीक है, और प्राचीन काल में मेहरगढ़ ऐतिहासिक के दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण स्थल केंद्र रहा है और मेहरगढ़ से ही प्राचीन काल में खेती और पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो ए कथन है वो भी सही हो जाता है और बी कथन वो भी आपका सही हो जाता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका ए और बी दोनों कथन सत्य हो जाते हैं, इसलिए आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कर दें। क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक राज्य से हड़प्पा के नगर सबसे बड़ी संख्या में मिले हैं? तो हरियाणा में, गुजरात में, जम्मू और कश्मीर कश्मीर में या पंजाब में? तो आपका हो जाता है गुजरात में। यानी भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक राज्य में हड़प्पा के नगर सबसे बड़ी संख्या में मिले हैं? तो गुजरात में मिले हैं। आपका सेकंड ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद है, ऋग्वेद मूल रूप से निम्नलिखित में से किस भाषा में रचा गया है? तो पाली, संस्कृत, प्राकृत या ब्राह्मी। तो आपका हो जाता है, ये आपका हो जाता है संस्कृत भाषा में। यानी ऋग्वेद मूल रूप से निम्नलिखित किस भाषा में रचा गया है? तो संस्कृत भाषा में रचा गया है। इसमें देखिए थोड़ी सी और चर्चा कर लेते हैं क्योंकि जो ये पॉइंट्स हैं ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। ऋग्वेद मूल रूप से संस्कृत भाषा में लिखी गई है, इस पे तो हम लोग चर्चा कर चुके हैं। ऋग्वेद काल 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व माना जाता है। कब मा, कितना माना जाता है? तो 1500 से 1000, 1000 ईस्वी पूर्व माना जाता है। इसी दौरान ऋग्वेद की रचना की गई। देखिए 1500 से 1000 माना जाता है और इसी दौरान ऋग्वेद की रचना हो जाती है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जब उसमें कथन वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आप लोग अच्छे से याद रखिए और हो सके तो इसको नोट डाउन भी कर लीजिए। और इसी दौरान ऋग्वेद की रचना की गई, ठीक है। अन्य तीन वेदों की रचना उत्तर वैदिक काल में संस्कृत भाषा में ही की गई। अन्य तीन वेद, अन्य जो तीन वेद हैं वो किस भाषा में किए गए? तो वो वैदिक काल में और संस्कृत ही भाषा में किए गए, वो भी आपके संस्कृत ही भाषा में किए गए। अच्छा, जो तीन वेद हैं उनके नाम आप जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि कौन से तीन वेद हैं। और आप लोगों को अच्छे से पता होगा क्योंकि स्टार्टिंग से पढ़ते चले आ रहे हैं ना। ऋग्वेद में कुल दस मंडल हैं। कितने हैं? ऋग्वेद में कुल दस मंडल हैं, दस मंडल हैं।
और ऋग्वेद प्रशासनिक व्यवस्था मुख्यतः कबीलाई थी, ग्राम स्तरीय प्रधान ग्रामणी कहलाता था और इस समय तक जनपद का उल्लेख नहीं मिलता था। और गायन यानी जो आपका देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र किससे लिया गया? तो गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल में उल्लेखित है। अब क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है कि गायन यानी जो गायत्री मंत्र है वो कहाँ से लिया गया है, तो ऑप्शन में ऋग्वेद और ऐसे करके चार ऑप्शन दिए होंगे तो उसमें आपको ऋग्वेद निकालना है। और अगर ये कौन से मंडल में, तो ऐसे भी क्वेश्चन आ जाता है, तो याद रखिएगा तीसरे मंडल में। किस मंडल में? तो तीसरे मंडल में। इस तरह से ये आपके जितने भी पॉइंट है आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। उसके बाद क्वेश्चन है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध जनपद के पहले शासक थे, तो प्रसेनजित, बिंबिसार, अजातशत्रु या महावीर। तो इसमें आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है बिंबिसार। यानी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध महाजनपद के पहले शासक थे तो बिंबिसार थे। और इनके बारे में समझ लेते हैं कि हर्यक वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक के रूप में बिंबिसार ने, यानी देखिए हर्यक वंश का प्रथम शासक कौन था, तो हर्यक। इस तरह भी क्वेश्चन आ जाता है क्योंकि जरूरी नहीं कि यही क्वेश्चन आए आपका, और ये भी ऐसे आ सकता है कि हर्यक वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक तो कौन था, तो आपका हो जाता है बिंबिसार। कौन हो जाता है? तो बिंबिसार हो जाता है, बिंबिसार हो जाता है। और पंद्रह यानी पाँच सौ चौवालीस से पाँच सौ बानवे ईस्वी तक शासन किया। कितने दिनों तक शासन किया, यानी कब से कब तक? तो पाँच सौ चौवालीस से पाँच सौ बानवे ईसा पूर्व। ईसा पूर्व याद रखिएगा आप लोग, क्योंकि यहाँ पे ईसा पूर्व ईस्वी ऐसे करके हो जाता है तो इसमें भी थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। तो ईसा पूर्व तक शासन किया। और बिंबिसार को श्रेणिक के नाम से भी जाना जाता था। किस नाम से बिंदु बिंबिसार को जाना जाता था? तो श्रेणिक, श्रेणिक के नाम से जाना जाता था। उस आ, उन्होंने अंग राज्य पर आक्रमण कर उस पर अपना आधिपत्य जमा लिया और अपने पुत्र अजातशत्रु को वहां का शासक नियुक्त कर दिया। अब अगर क्वेश्चन आ जाए कि जो बिंबिसार थे उनके पुत्र का नाम, तो अजातशत्रु, पुत्र का नाम अजातशत्रु। और क्वेश्चन उल्टा भी कर देते हैं कि अजातशत्रु के पिता का नाम, तो बिंबिसार। तो इस तरह से ये आपका टॉपिक कंप्लीट होता है। उसके बाद क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों में से नहीं है? अब इसमें आपका धम्म है, अहिंसा है, संघ है, बौद्ध है। आप लोग अच्छे से जानते हैं कि धम्म, संघ, बुद्ध ये तो आपके हो गए। अब इसमें बचा कौन? अहिंसा। तो इसलिए आपका अहिंसा ही राइट हो जाएगा, यानी कि सेकेंड ऑप्शन राइट हो जाएगा। बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों में देखिए बुद्ध, संघ, धम्म शामिल हैं। त्रिरत्नों में अहिंसा को शामिल नहीं किया गया। किसको नहीं शामिल किया गया है? तो अहिंसा को नहीं शामिल किया गया है, अहिंसा को नहीं शामिल किया गया। बौद्ध दर्शन के अनुसार बुद्ध धर्म के त्रिरत्न सृष्टि यानी सृष्टि के विभिन्न चक्रों में विभाजित है। इसमें एक बुद्ध चक्र है तो दूसरा शून्य चक्र है। उसके बाद क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करता है? तो संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों के मतदाता या लोकसभा सदस्य या विधानसभा के सदस्य, विधायक या विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के मतदाता। तो इसमें आपका जो आंसर हो जाएगा, यानी कि क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करता है? तो राज्यसभा सदस्यों का चुनाव विधानसभा के सदस्य यानी विधायक करते हैं। अब इसको भी समझ लेते हैं, इसके कुछ पॉइंट समझ लेते हैं कि राज्यसभा सदस्यों का चुनाव विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किया जाता है और राज्यसभा एक स्थायी सदन है। कैसी? तो राज्यसभा आपकी एक स्थायी सदन है। कैसी सदन है राज्यसभा? तो स्थायी सदन है, स्थायी सदन है, स्थायी सदन है। और आप समझ लें कि जो कभी भी भंग नहीं होती, स्थायी का मतलब क्या होता है कि जो कभी भी भंग नहीं होती, और इसके एक बटा तीन सदस्य प्रत्येक दो वर्षों, कब? तो प्रत्येक दो वर्षों, प्रत्येक दो वर्षों के अंतराल पर अवकाश ग्रहण कर लेते हैं। कब ग्रहण कर लेते हैं? तो एक बटा तीन जो सदस्य होते हैं वो प्रत्येक दो वर्षों के बाद अपना जो है क्या करते हैं, अवकाश ग्रहण कर लेते हैं। और राज्यसभा के बारह सदस्यों का मनोनयन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। अब राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनका मनोनयन किनके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के लिए। और मनोनीत सदस्य विशेषज्ञ क्षेत्रों से उपलब्धि हासिल किए हुए होते हैं और विधानसभा के मनोनीत सदस्य राज्यपाल यानी राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव में भाग नहीं लेते। यानी कहने का मतलब क्या है कि जो विधानसभा के मनोनीत सदस्य हैं वो राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। तो इस तरह से क्या हो गया आपका जो आंसर हो गया, विधानसभा के सदस्य यानी विधायक राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करते हैं। और जो राज्यसभा होती है वो कैसी, स्थायी, यानी ये स्थायी सदन है और इसके एक बटा तीन जो सदस्य हैं वो प्रत्येक दो वर्ष के बाद अवकाश ग्रहण करते हैं, इसलिए ये कैसी है, स्थायी, जो कभी भी भंग नहीं होती है, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। उसके बाद क्वेश्चन है, भारत द्वारा निम्नलिखित में से किस शासन प्रणाली को अपनाया गया है? तो राष्ट्रपति और संघीय, राष्ट्रपति और एकात्मक, संसदीय और संघीय सं, और संसदीय और एकात एकात्मक। तो आपका आंसर हो जाता है थर्ड, यानी संसदीय और संघीय। क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार, भारत द्वारा निम्नलिखित में से किस शासन प्रणाली को अपनाया गया है? तो संसदीय और संघीय। उसके बाद क्वेश्चन है आपका, अनुसूचित जातियों के लिए कितने सदस्य निर्वाचित क्षेत्र आरक्षित है? तो 84 आपका हो जाता है। इसमें हम समझ लेते हैं कि अनुसूचित जातियों के लिए यानी 84 यानी चौरासी सदस्य, देखिए चौरासी सदस्य संसदीय निर्वाचित संसदीय निर्वाचन संसदीय निर्वाचन क्षेत्र आरक्षित हैं, जबकि अनुसूचित जनजातियों के लिए कुल सैतालीस सीटें, कितनी? तो सैतालीस सीटें आरक्षित हैं। और प्रारंभ में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए क्रमशः 79, कितनी? तो 79 और आपका हो जाता है और आपका हो जाता है 41 सीटें आरक्षित थी, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है 84, यानी ए ऑप्शन आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाता है इसमें, और ए ऑप्शन नहीं है इसमें है वन टू थ्री फोर है, तो आपका वन ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है आपका, भारत में अस्पृश्यता तथा अस्पृश्यता प्रथा के कारण निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया जाता है? तो स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार या समानता का अधिकार। अब देखिए यहाँ पे क्या है, अस्पृश्यता प्रथा के कारण, तो कौन से आ, क्या है कि मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया जा रहा है? तो समानता का अधिकार। जब हम देखिए अस्पृश्यता को मानेंगे, लोगों से भेदभाव करेंगे तो क्या होता है, तो समानता के अधिकार का उल्लंघन हो रहा है यहाँ पे। उसके बाद है, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की आज़ादी का अधिकार, संपत्ति का अधिकार या शिक्षा का अधिकार। तो इसमें आपका जो संपत्ति का अधिकार हो जाता है ये आपका राइट हो जाता है, क्योंकि कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है, पहले तो था ये, ये चीज़ भी आप लोग ध्यान रखिएगा, पहले था लेकिन उसके बाद क्या हुआ, देखिए भारत के संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार अब मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है, बल्कि इसे संविधान के अनुच्छेद 300 का के तहत कितना, तो 300 का आप का भी कह सकते हैं, ए भी कह सकते हैं, कहाँ के तहत वैधानिक अधिकार माना गया है? वर्ष 1978 यानी 1978 में संविधान के चौवालीसवें, कितने? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से अलग कर वैधानिक अधिकार बना दिया गया है। देखिए ये भी ध्यान रखिएगा, इसे कौन सा अधिकार बना दिया गया है संपत्ति का? तो वैधानिक अधिकार, वैधानिक अधिकार। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका संपत्ति का अधिकार हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है अस्पृश्यता डैश के या आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है। तो लिंग, जाति, वंश, शारीरिक विकलांगता। तो अस्पृश्यता, तो इसको समझते हैं। अस्पृश्यता मूलतः जाति के आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है। जाति किसी विशेष समुदाय समुदायों या उप समुदायों या विशिष्ट धर्मों का एक समूह होता है। और सामाजिक स्तर पर जातिवाद का मूल विस्तार गुप्त काल में हुआ और वैदिक काल में कर्मों के आधार पर ही जाति का वर्ग निर्धारित किया जाता था और समाज में जाति को ही अस्पृश्यता का मूल आधार माना जाता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है यानी अस्पृश्यता जाति के आधार पर भेदभाव को संदर्भित करता है। उसके बाद क्वेश्चन है, क्वेश्चन है मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है? अब यहाँ पे प्रधानमंत्री करते हैं, राज्यपाल या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या राष्ट्रपति। तो मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है? तो आपका हो जाता है आंसर राज्यपाल नियुक्त करता है, यानी मुख्यमंत्री को राज्यपाल नियुक्त करता है। तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझ लेते हैं कि राज्यपाल किसी भी बहुमत दल के नेता को जिसे सर्वसम्मति से चुना जाता है मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त करता है, ठीक है ना। देखिए वही चीज आगे, मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है? तो राज्यपाल नियुक्त करता है। यदि किसी भी दल को विधानसभा में बहुमत हासिल नहीं हो पाता है, क्या नहीं हासिल हो पाता है? तो बहुमत हासिल नहीं हो पाता है, बहुमत हासिल नहीं हो पाता है, तो ऐसी स्थिति में राज्यपाल ऐसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त करता है जो विधानसभा के पटल पर अपना बहुमत साबित कर सके। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है? तो राज्यपाल नियुक्त करता है। और उसके बाद राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? तो आपका देख लेते हैं राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है। तो राज्यपाल को मुख्यमंत्री नियुक्त करता है या भारत का राष्ट्र मुख्य न्यायाधीश या राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। तो राज्यपाल कौन नियुक्त कौन करता है? तो राष्ट्रपति।
राष्ट्रपति नियुक्त करता है। यानी केंद्र सरकार की अनुशंसा पर राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। यानी देखिए याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि अगर बात आ जाए आपकी मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है तो राज्यपाल, अगर आ जाए राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है तो राष्ट्रपति। इस तरह के क्वेश्चंस थोड़ी सी कंफ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन जब आपको अच्छे से क्लियर होगा तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। जैसे ही क्वेश्चन आएगा आप उस पर सही ही टिक कर देंगे, क्योंकि मुख्यमंत्री की नियुक्ति तो राज्यपाल और राज्यपाल की नियुक्ति तो राष्ट्रपति, ठीक है ना। तो इसमें देख लेते हैं राज्यपाल का पद प्रसाद पर्यंत माना जाता है। और देखिए राष्ट्रपति जब चाहे राज्यपाल को पद से हटा सकता है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि जो है क्या हटा हटाया जा सकता है, नहीं हटाया जा सकता। तो राष्ट्रपति जब भी चाहे तो राज्यपाल को हटा सकता है या उसका स्थानांतरण कर सकता है, यानी तबादला बदलाव कर सकता है। और संवैधानिक रूप से राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? तो राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, ठीक है ना, पाँच वर्ष होता है। परंतु इसमें पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है। पाँच साल का तो होता है, लेकिन इससे पहले भी हटाया जा सकता है। और कौन हटा सकता है? तो राष्ट्रपति, क्योंकि राज्यपाल को नियुक्त कौन करता है? तो राष्ट्रपति ही नियुक्त करते हैं। तो हटा भी हटाते भी कौन है, हटा भी कौन सकते हैं? तो राष्ट्रपति ही हटा सकते हैं, इनके जो कार्यकाल है उसको कंप्लीट होने से पहले भी। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसको भारत का पहला नागरिक कहा जाता है? तो गृह मंत्री को, राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, भारत का मुख्य न्यायाधीश को। तो इसको समझते हैं। अभी देखिए एक क्वेश्चन आपका रह रहा है शायद, राज्यपाल की नियुक्ति, हाँ ये प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है, पहले ये देख लेते हैं, उसके बाद आ, चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, लास्ट क्वेश्चन की तरफ। और ये आपका लास्ट सेकंड क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है? तो मुख्यमंत्री या सांसद या सांसद और विधायक और मंत्रियों की परिषद। तो इसमें हम देख लेते हैं इसका जो राइट आंसर हो जाता है, यानी मुख्यमंत्री का कौन चुनाव करता है, तो सॉरी प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है, तो प्रधानमंत्री का चुनाव सांसद। इसको समझते हैं। संसदीय प्रणाली में प्रधानमंत्री का चुनाव लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों यानी कि सांसदों द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? सांसदों के द्वारा। और प्रधान यानी प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त होने वाला व्यक्ति संसद में किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है, लेकिन निम्न सदन यानी लोकसभा में उससे पूर्ण बहुमत प्राप्त होना आवश्यक है। और प्रधानमंत्री अपने पद पर तभी तक विराजमान रहता है जब तक उसे लोकसभा में बहुमत हासिल रहता है। तो इस अकॉर्डिंग प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है? तो सांसद।
उसके बाद आज की सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि आपके यानी आपके जो थर्टी क्वेश्चंस हैं वो इस सीरीज़ में लेकर आए हैं और जो आपके थर्टी क्वेश्चन रह गए हैं वो आपका नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कराएंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कर दें। उसके बाद है, निम्नलिखित में से किसको भारत का पहला नागरिक कहा जाता है? तो गृह मंत्री, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या भारत का मुख्य न्यायाधीश। तो इसमें हम देख लेते हैं, देखिए किसको कहा गया है, तो राष्ट्रपति को कहा गया है। अब अगर बात की जाए कि भारत के राष्ट्रपति को भारत का प्रथम नागरिक, ठीक है ना, और अगर बात की जाए कि उपराष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को क्या माना जाता है, तो उपराष्ट्रपति को कहा जाता है यानी कि दूसरा नागरिक माना जाता है। उपराष्ट्रपति को क्या माना जाता है, तो दूसरा नागरिक माना जाता है, दूसरा नागरिक माना जाता है। किसको माना जाता है, तो उपराष्ट्रपति को। देखिए, राष्ट्रपति को प्रथम नागरिक यानी पहला नागरिक और दूसरा नागरिक उपराष्ट्रपति को माना जाता है, उपराष्ट्रपति को माना जाता है। और अगर बात की जाए कि राज्यों के संदर्भ में, तो राज्य के राज्यपाल को राज्य का पहला नागरिक माना जाता है। किसको? राज्यों की बात अगर की जाए तो राज्यपाल को, यानी राज्य का, देखिए राज्यपाल को, राज्यपाल को राज्य का पहला नागरिक माना जाता है, राज्य का पहला नागरिक माना जाता है, पहला नागरिक, ठीक है ना। और राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों संवैधानिक रूप से कार्यपालिका प्रमुख होते हैं। इन्हें संसद और विधानसभा का प्रमुख अंग भी कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, आज यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अच्छे से पढ़ते रहें और एग्ज़ाम का टाइम बिल्कुल भी नहीं बचा है। आप लोगों के पास मुश्किल से आठ से नौ दिन बचे हैं और एक दिन तो आप लोग ऐसा रखिएगा कि उसमें आप लोग पढ़ाई बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि जो लास्ट दिन होता है उसमें अगर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पढ़ाई पे ध्यान दिया और ये सोचा ये भी मैंने नहीं पढ़ा वो भी नहीं पढ़ा, तो जो जितना पढ़ा हुआ होता है वो भी क्या होता है कि उसमें भी कन्फ्यूज़न आ जाती है और उसमें डर सा भर जाता है कि अभी तक तो मेरा ये भी नहीं तैयार है, अभी तक तो मेरा ये भी नहीं, और जबकि सब कुछ तैयार होता है लेकिन लास्ट के दिन ऐसा होता है और माइंड कंफ्यूज हो जाता है। फिर जब एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं तो बड़ा ही कन्फ्यूज़न आता है। तो इसलिए ये उम्मीद करती हूँ कि लास्ट दिन पे आप लोग बहुत ज़्यादा पढ़ाई मत कीजिएगा।
और कुछ लोग क्या करते हैं कि जिस दिन पेपर देने जाते हैं वो आधा घंटा भी बचता है तो पढ़ रहे होते हैं, लेकिन उस तरह से नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि उतनी देर में आप क्या पढ़ेंगे। अब पहले से आप क्या कर रहे थे, क्योंकि पढ़ाई पहले से की जाती है, उस दिन नहीं की जाती है, ठीक है ना। तो आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ, आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते रहें। Thank you.